हेलो एवरिबन नौरात्रे इसपेसल खीर जो आपके साथ में शेयर कर रहे हूँ अगर आप ये एक कोटोरी सबेरे खा लेंगे ना तो पूरा दिन ताकत से भरबुर रहेंगे यहां पर मैंने एक चमच घी लिया है एक कटोरी मखाना इसे हम रोष्ट कर लेंगे और बहुत जादा रोष्ट नहीं करना है हलकाई रोष्ट करना है कि घी खतम हो जाए यहां तीन से चार चमच मैंने घी लिया है और एक कब भींगा हुआ शावंदाना इसे अभी हम करना मत भूलिएगा और शेयर करना भी मत भूलिएगा अगर समय मिले तो एक बार ट्राइब जरूर करेंगा यहां पर हमारा सबुनाना अच्छे से पग गया है इसमें थोड़ा सा दूट डालके हमें इसी तरह से चलाते रहना है उबाल आने तक कि जबकि इसमें लंसनन अखचा जाएं और दाना अलग अलग नब ना हो जाएं सेम इसी प्रोसीजर से और फिर बचा हुआ गूर्भ हम डाल देंगे और इसे चला कर उबा चलाते रहें जाएंगे जब उबाला जाया स्वाद के अनुसार इसमें चीनी डाल देंगे और रोश टेट मखाना डाल द और कोटिंग जो दिखाया है बहुत जादा गाड़ा नहीं होनी चाहिए यहां पर यह हल्का गुनगुना हो गया है अब इसमें हम बिला देंगे बारिक कटा हुआ सेव और बारिक कटा हुआ केला क्योंकि यहां पर मैंने ड्राइ फ्रूट्स का यूज नहीं किया है कच्छा टालाख के जादा यहां पर तक ठ्रूट्स का मैंने यूस किया है और थोड़ा सी घ्यवी त्टा नां स्वाज्वन जुची में अचम के लिए मेरिक त्टा डाला है भीम सेटां ट्थंडा हो जाए यहां तब यह मैं डालेंग तक बालेंग भात बिल्दानें गर्म